दोस्तों, सर्दी आते ही लोगों को सबसे ज़्यादा परेशानी खांसी जुकाम से होती है, लेकिन खासकर उन लोगों को ज़्यादा परेशानी बढ़ जाती है जो कि अस्थमा के रोगी हैं। उनको खासकर खाने पीने के लिए भी परहेज की कई आवश्यकता होती है। आइए आज आज इस खबर में बताने वाले हैं कि कि इस खबर में जानेंगे अस्थमा के सांस की बीमारी से पीड़ित मरीजों को क्या खाना चाहिए और किन चीज़ों से परहेज करना ज़रूरी है, जिससे सर्दी में उसे बीमारी से बचाव कर सकें। दरअसल अस्थमा एक ऐसी स्थिति है जिसमें फेफड़ों तक जाने वाली श्वास नली पतली होने लगती है और इसमें अक्सर सूजन आने का खतरा रहता है। इसके साथ ही सर्दियों के मौसम में सांस नली में म्यूकस भी ज़्यादा बनने लगता है, जिससे हमेशा गले में बलगम भरा रहता है। इन सब कारणों से सांस फूलने लगती है और मरीज सांस लेने में भारी तकलीफ होती है। दमा के कुछ मरीजों को कुछ चीज़ें दुश्मन की तरह काम करती हैं। बीएमओ सिद्धार्थ चौहान के मुताबिक दमा के मरीजों के लिए सर्दी में कुछ चीज़ों से परहेज करना ज़रूरी होता है। दमा के मरीजों के लिए कुछ फूड एलर्जिक होते हैं, इसलिए उन्हें फूड नहीं खाना चाहिए, जबकि कुछ चीज़ें दमा के लिए हर मरीजों को खाने की मनाही रहती है। आमतौर पर जो ठंडी होती चीज़ें होती हैं उन्हें उससे दमा के मरीजों को एलर्जी हो सकती है। वही पैकेट बंद फूड भी आइटम, सल्फेट युक्त फूड आइटम दमा के मरीजों के लिए खाना नहीं चाहिए। अस्थमा के बीमारी से मरीजों को ज़्यादातर ठंडी और खट्टी चीज़ें से परहेज ही करना चाहिए। इसके अलावा उड़द और मटर चना, काबुली चना का सेवन नहीं करना चाहिए। इसके अलावा जलन पैदा करने वाले भोज्य पदार्थों से भी, जैसे कि मछली, अत्यधिक मात्रा में तेल, ठंडा भोजन, बासी भोजन, दूषित भोजन, इन सभी से दूरियाँ बनाकर रखना ज़रूरी माना जाता है।
सर्दियों में लगातार अस्पतालों में कितने पेशेंट आ रहे हैं?
देखिए, इस समय तो जो अचानक से मौसम में बदलाव हुए हैं तो उसके कारण बुखार, सर्दी, खांसी, जुकाम के पेशेंट्स तो काफ़ी आ रहे हैं और ओपीडी लगभग हमारी वही चार सौ, साढ़े चार सौ प्रतिदिन के हिसाब से चल रही है।
सर्दी के बचाव के लिए क्या करना चाहिए मरीजों को?
देखिए, मुख्यतः जो बच्चे और बुज़ुर्ग हैं वो अपना ज़्यादा ध्यान रखें, अपना जो भी सिर एवं मुंह पूरी तरह से ढक के चलें, गर्म कपड़े पहने। बच्चों को एवं बुज़ुर्गों को ज़्यादा ठंड में ना ही निकालें तो ही बेहतर रहेगा।
क्या क्या ना खाएं सर्दी में बचाव?
देखिए, कोई भी ठंडे खट्टे पदार्थ एवं बाहर की कोई भी ऐसी बाज़ार की चीज़ें जिसमें कि ज़्यादा तेल एवं मिर्च मसाले की मात्रा होती है, ये सब ना लें तथा अगर कोई भी ऐसी परेशानी लगती है तो किसी योग्य चिकित्सक को दिखाने के बाद ही दवाओं का सेवन करें।